नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam class. देखिए RAILWAY NTPC एग्जाम आपके 28 सितंबर 2020 से ही स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज के पेपर में जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे उस पर चर्चा करने वाले हैं। ये सारे प्रश्न आप लोगों ने हमारे पर भेजे हैं, तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो जो है आपके पास सबसे पहले पहुँच सकें। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया था, पदार्थ की मात्रा किसमें मापी जाती है? देखिए जब आप भौतिक राशियाँ पढ़ते होंगे तो सात भौतिक राशियाँ होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और लास्ट में आती है पदार्थ की मात्रा। तो पदार्थ की मात्रा जो है वो मोल में मापी जाती है। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी है? देखिए अगर अधिकतम की बात करेंगे तो पाँच सौ बावन अधिकतम है, लेकिन वर्तमान की बात करेंगे तो वर्तमान में 545 सीटें हैं। ठीक है, 545 वर्तमान में आपसे अधिकतम पूछा था तो पाँच सौ बावन पर टिक करना था। 545 में से दो सीटें जो होती है लोकसभा की वो राष्ट्रपति मनोनीत करता है और राज्यसभा की 12 सीटों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। ये दोनों बातें आप लोग ध्यान रखिएगा। 2001 में, 2001 सन में क्या हुआ था, संसद द्वारा चौरासी संविधान संशोधन हुआ था। उसके अनुसार लोकसभा और विधानसभा की सीटों की संख्या 2026 तक यथावत रखने का प्रावधान है। मतलब कि 2026 तक लोकसभा की अधिकतम सीटें जो हैं पाँच सौ बावन से ज़्यादा नहीं बढ़ेंगी। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। आने वाले जो पेपर है उसमें ये सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे। देखिए तीसरा क्वेश्चन पूछा गया था, पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य क्षेत्र में आपसे पूछा गया था। तो 2019 की बात करेंगे तो ए ए नंबूदरी मलयालम कवि है, इन्हें मिला था। अगर इसके पीछे का आपसे पूछता है 2018 वाला तो अमिताभ घोष को मिला था, ये अंग्रेजी के कवि है। ठीक है, तो दोनों आपको याद रखने हैं। जो भी आपसे पूछता है, पचपनवा पूछा था तो आपको नंबूदरी को टिक करना था। ठीक है, याद रखिएगा मलयालम कवि हैं। चौथा क्वेश्चन पूछा गया था, गोबी रेगिस्तान कहाँ पर है? ठीक है, गोबी रेगिस्तान जो है एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। ठीक है, और कहाँ पर है? मंगोलिया में। मंगोलिया कहाँ पर पड़ता है? एशिया का ही पार्ट है। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? जहां पर एशिया लिखा हो या फिर मंगोलिया, वही इसका सही ऑप्शन होगा। देखिए पांचवा क्वेश्चन पूछा गया था, वंदे भारत ट्रेन, जो पहले इसका नाम क्या था, ट्रेन 18 के नाम से जानी जाती थी। ठीक है, ट्रेन 18 जो है इस नाम से जानी जाती थी। किन दो स्थानों को जोड़ती है? तो दो ट्रेनें चली हैं। सबसे पहले ट्रेन चली थी न्यू दिल्ली से वाराणसी, इसके बाद एक और ट्रेन चली है नई दिल्ली से कटरा, ये आपका जम्मू कश्मीर जाती है जहां पर वैष्णो माता का स्थल है। तो दो ट्रेनें चलती हैं वंदे भारत। जो भी आपके ऑप्शन में रहा हो, देखिए ऑप्शन सभी को याद नहीं हो पाते हैं तो प्रश्न ही आपको याद हो जाते हैं। तो दो ही जगह चलती है, नई दिल्ली से वाराणसी और नई दिल्ली से कटरा। जो भी आपके ऑप्शन में रहा हो उसको अगर आप लोग सही करके आएँ तो इसका सही ऑप्शन होगा।
छठवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, पर्यावरण दिवस की थीम आपसे पूछे गए थे। देखिए 5 जून 2020 को प्रकृति के लिए समय, टाइम फॉर नेचर, ये थीम थी 2020 वाली, ठीक है। मैंने आपको 2019 वाली लिख दी है। बीट एयर पोल्यूशन मतलब कि वायु प्रदूषण को खत्म करना, ये पिछले साल की थीम थी, 2019 की थीम थी। लेकिन 2020 के अगर आपसे पूछेगा तो टाइम फॉर नेचर अगर आपके ऑप्शन में लिखा है तो आप लोग उसी को टिक करेंगे। तो ये हमारे छह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। सातवां क्वेश्चन देखिए, एक पिंड का द्रव्यमान चंद्रमा पे 60 केजी है, कुछ लोग 600 केजी लिख रहे थे, तो जो भी आपके ऑप्शन में रहा हो उसको आप लोग देखिएगा प्रश्न में हो तो पृथ्वी पर उसका द्रव्यमान आपसे पूछा गया। देखिए जब भी आपसे द्रव्यमान की चर्चा करेगा, मास की बात करेगा तो मास कभी भी चेंज नहीं होता है। पृथ्वी पर अगर 60 है तो चंद्रमा में 60 होगा, वेट चेंज होता है, ठीक है, वेट एक बटे सिक्स हो जाता है चंद्रमा पे जाने के बाद और पृथ्वी पे आने के बाद छः गुना हो जाएगा। लेकिन आपसे द्रव्यमान पूछा गया था, मास पूछा गया था तो नो चेंज होगा, ठीक है, नो चेंज ऑप्शन में आ सकता है या तो सिक्सटी के जी ऑप्शन में आ सकता है, दोनों इसके सही ऑप्शन होंगे। देखिए आठवां क्वेश्चन पूछा गया था, स्थल रुद्ध देश आपसे पूछा गया था दक्षिणी अमेरिका में। दक्षिणी अमेरिका एक महाद्वीप है, तो आपसे लैंड लॉक कंट्री पूछी गई थी, मतलब वह कंट्री दक्षिण अमेरिका की वह कंट्री जो चारों तरफ से लैंड लॉक हो, मतलब समुद्र कहीं से उसका सीमा ना बनाता हो। लैंड लॉक मतलब कि जैसे कि इस प्रकार संरचना है तो वो अंदर ही हो, इसके पास समुद्र के कोई भी स्थल ना हो, कोई भी कंट्री इसके साथ लगती हो, उसकी सीमा लैंड के साथ सीमा लगती हो, सी के साथ में नहीं लगती हो। तो ठीक है, ऐसे दो कंट्री हैं, बोलिविया है और पराग्वे, ये दो कंट्री हैं दक्षिणी अमेरिका की जो स्थल रुद्ध देश है, ठीक है, स्थल के साथ ही उनकी सीमा बनती है, समुद्र के साथ नहीं बनती है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे, तो इनके तरह ही आपको क्वेश्चन को तैयार करके चलना है। वायरस की वजह से होने वाली बीमारी आपसे पूछी गई थी, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए थे, तो मैंने आपको चार ऑप्शनों के सामने लिख भी दिया है कि टीबी जो है, जिसे हम लोग क्षय रोग भी कहते हैं, ये जीवाणु से होती है, ठीक है। कालरा, कालरा जो है जीवाणु से होती है, इसे हैजा कहते हैं, तो ये जीवाणु से होती है। मलेरिया प्रोटोजोआ से होती है। डेंगू इसका सही ऑप्शन होगा। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? डेंगू। डेंगू जो है वायरस से होता है, तो आपसे वायरस की वजह से होने वाली बीमारी पूछी थी, तो किस ऑप्शन को आप टिक करेंगे? लास्ट वाले ऑप्शन को टिक करेंगे। इसके बाद देखिए यूएस ओपन विनर आपसे पूछे गए थे। यूएस ओपन 2020 के पुरुष एकल के विजेता जो है डोमिनिक थियम है। कहाँ खिलाड़ी हैं? ऑस्ट्रिया खिलाड़ी, याद रखिएगा, ठीक है। 2020 की बात करेंगे, अगर आपसे 2019 का पूछे तो राफेल नडाल को टिक करिएगा। देखिए पिछले साल का याद करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले देखिए आपका जो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, तो सबसे पहले आपका होता है कौन सा? ऑस्ट्रेलिया ओपन। तो ऑस्ट्रेलिया ओपन किसने जीता था? 2019 की बात करेंगे, 2019 का नो नोवाक जोकोविच ने जीता था, ठीक है।
इसके बाद कौन सा होता है? इसके बाद फ्रेंच ओपन होता है। तो फ्रेंच ओपन किसने जीता था? राफेल नडाल ने जीता था। इसके बाद आपका कौन सा होता है? फ्रेंच ओपन के बाद विम्बलडन होता है। तो विम्बलडन नोवाक जोकोविच ने जीता। और लास्ट में होता है यूएस ओपन। तो यूएस ओपन जो था वो राफेल नडाल ने जीता। तो नोवाक जोकोविच, राफेल नडाल, नोवाक जोकोविच, राफेल नडाल, तो दोनों लोगों ने दो दो ग्रैंड स्लैम पिछले साल के जीते थे। आपसे 2020 का पूछा है तो डोमिनिक थिएम को आप लोग सही करिएगा, ऑस्ट्रिया खिलाड़ी हैं। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सूरत जो है वो किस नदी के किनारे, सूरत कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। और ताप्ती नदी के किनारे सूरत, सूरत है, ठीक है। नर्मदा और ताप्ती दो नदियां जो हैं ये पश्चिम की ओर बहती हैं, ठीक है। तो ताप्ती जो है वो सूरत के पास से बहती है, तो सूरत ताप्ती नदी के किनारे है। बारह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सैडल पीक, सैडल पीक कहाँ पर है, या फिर ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि अंडमान निकोबार द्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो सबसे ऊंची चोटी है सैडल पीक, ठीक है। अंडमान निकोबार क्या है आपके? केंद्र शासित प्रदेश है, तो इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वो सैडल पीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था इंटरनेशनल मदर अर्थ डे आपसे पूछा गया था, जिसे हम लोग कहते हैं पृथ्वी दिवस। तो 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। मैंने आपके लिए जल दिवस भी लिख दिया है। 22 मार्च को जल दिवस मनाया जाता है और 22 अप्रैल को international mother earth day, English में कहें हिंदी में कहें तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। दोनों आपको याद करके चलना है। इंडोनेशिया की राजधानी आपसे पूछी गई थी, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, ठीक है। आलू अनुसंधान केंद्र आपसे पूछा गया था, तो हिमाचल प्रदेश के शिमला में कुफरी नामक स्थान पर आलू अनुसंधान केंद्र है, ठीक है, राष्ट्रीय आलू अनुसंधान केंद्र है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स आपसे पूछे गए थे, 2020 का आयोजन जो है वो गुवाहाटी असम में हुआ था। ये तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स थे। प्रथम स्थान की बात करेंगे, जो स्वर्ण पदक सबसे ज्यादा जीतता है उसे प्रथम स्थान दिया जाता है। तो महाराष्ट्र जो है पहले स्थान पर आए, हरियाणा दूसरे स्थान पर आए और दिल्ली तीसरे स्थान पर आए। अगर आपसे आयोजन स्थल पूछ चुका है एग्जाम में तो नेक्स्ट वाले पेपर जो आपका होगा उसमें आपसे प्रथम स्थान पूछ सकता है, या फिर ये किस क्रम का था ये भी आपसे पूछ सकता है। द्वितीय क्रम आपसे पूछ सकता है, द्वितीय पुरस्कार किसने प्राप्त किया, तो हरियाणा ने प्राप्त किया। तो महाराष्ट्र, हरियाणा, दिल्ली ये तीनों आपको याद रखने हैं, प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान पर। पिछले साल ढेर सारे बैंकों का विलय हुआ 2018-19 में, तो बीओबी किस बैंक के साथ विलय हो चुका है, मतलब कि बैंक ऑफ बड़ौदा का किस बैंक के साथ विलय हुआ है, तो विजया बैंक और देना बैंक ये तीनों बैंक मिला करके बैंक ऑफ बड़ौदा बने, ठीक है। विजया बैंक, देना बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा, इन तीनों बैंकों का विलय हो चुका है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पूछा गया था यू आर एल का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया था। यू आर एल का यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है, आप ढेर सारे याद कर लीजिएगा, एच टी एम एल का याद कर लीजिएगा। एक लिस्ट आपके जो भी आप पढ़ते होंगे, लूसेंट पढ़ते हैं तो उसके पीछे भी कंप्यूटर से संबंधित एक लिस्ट होगी शॉर्ट फॉर्म की, उसको याद करके जाइएगा। ढेर सारे क्वेश्चन उससे ही पूछे जाते हैं, तो एक क्वेश्चन ही फंस गया तो आप लोगों से आगे निकल जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा पूछा गया था साइलेंट वैली कहाँ पर है? साइलेंट वैली केरल में है। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया, तो इतने बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन भी देख सकते हैं आप, फिर से एग्जाम में पूछा जा रहा है। एक क्वेश्चन और आया था, कोविड केयर ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया था? अभी आपका मालूम है कोरोना वायरस अभी भी चल रहा है, तो कोविड केयर ऐप ढेर सारे राज्यों ने अपने अपने ऐप जो है लॉन्च किए थे, तो अरुणाचल प्रदेश के ऐप का नाम था कोविड केयर ऐप। याद करके जाइएगा, रिपीट हो सकते हैं क्वेश्चन, ढेर सारे क्वेश्चन जो हैं 28 तारीख के क्वेश्चन, दिसंबर के क्वेश्चन आगे आने वाले एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं। current affairs जो है वो बार बार रिपीट होकर आएगी। पीएनबी का मुख्यालय मतलब कि पंजाब नेशनल बैंक का मुख्यालय आपसे पूछा गया तो कहाँ पर है, तो इसमें थोड़ा आपको कंफ्यूज होता है कि पंजाब नेशनल बैंक है तो पंजाब में हो सकता है क्या? नहीं, ये न्यू दिल्ली में है, इसीलिए क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है और ऑप्शन में आपको पंजाब जरूर देगा। अगला देखिए हमारा 22 नंबर क्वेश्चन है, भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति आपसे पूछा गया था। देखिए युवा राष्ट्रपति जो थे नीलम संजीवन रेड्डी थे, पैंसठ वर्ष की आयु में ये राष्ट्रपति बने थे। अगर सबसे बुजुर्ग की बात करेंगे तो आर वेंकट रमन जो हैं वो सबसे बुजुर्ग राष्ट्रपति थे। प्रधानमंत्री की बात करें सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने थे, तो राजीव गांधी बने थे, याद रखिएगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसके बाद वर्तमान समय में रामसर स्थल कितने हैं? देखिए रामसर स्थल से क्वेश्चन आया था, अगर लेटेस्ट की बात करेंगे तो इस समय बयालीस हैं। ये नवंबर दिसंबर 2020 के आंकड़े हैं, इसके पहले सैंतीस थे, फिर बढ़ा दिए गए। तो जो भी आपके पास मैक्सिमम उत्तर होगा उसको आप लोग टिक करेंगे। तो रामसर स्तर क्या होते हैं इसके बारे में थोड़ा चर्चा करते हैं। देखिए रामसर स्तर जो होते हैं वो आर्द्र भूमि समझौते पर 2 फरवरी 1971 में ईरान के कैस्पियन सागर के तट पर स्थित शहर रामसर के रामसर में हस्ताक्षर किए गए थे वहां पर, तो उसी के जगह के नाम से ही इसे रामसर समझौता रामसर समझौता कहते हैं। और रामसर स्थल जो हैं वो भारत के कितने हैं? बयालीस स्थल हैं। इसे कहते हैं वेटलैंड कन्वेक्शन कहते हैं, इसलिए इसे रामसर संधि कहते हैं। और कुछ लोग इस संधि को आर्द्र भूमि संधि भी कहते हैं। मतलब भारत में कितने आर्द्र भूमि स्थल हैं उनको भारत वाले लोकेट करते हैं, तो अब तक बयालीस हैं, ठीक है। तो बयालीस स्थल जो हैं वो लोकेट किए जा चुके हैं रामसर स्थल के तौर पर। अच्छा क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है, आप लोग इसे अच्छे से पढ़कर जाइएगा।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम। ठीक है, ये क्वेश्चन आया था, कुछ लोग कह रहे थे क्रिकेट स्टेडियम आया था, तो मैं आपको दोनों बता देता हूँ। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जो है राउरकेला के उड़ीसा में बन रहा है। ठीक है, 2023 का जो हॉकी विश्व कप होना है वो इसी स्टेडियम में होना है, ऐसा तय करके माना जा रहा है। ठीक है, तो भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जो है वो राउरकेला उड़ीसा में है। लेकिन अगर बात करेंगे क्रिकेट की तो मोटेरा स्टेडियम है। मोटेरा स्टेडियम जो है भारत का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, जिसे हम लोग सरदार पटेल स्टेडियम भी कहते हैं। तो दोनों क्वेश्चन जो भी आपके एग्जाम में आए रहा हो, देखिए जितना आपको याद रहता है उतना आप बताने का प्रयास करते हैं। कुछ लोग हॉकी बताते हैं, कुछ लोग क्रिकेट बताते हैं, तो जो भी आपके एग्जाम में आए हो उसको आपको तैयार करके चलना। तो ये 24 क्वेश्चन अभी मिल पाए हैं, आगे आप लोग ढेर सारे क्वेश्चन भेज रहे हैं। देखिए एक व्हाट्सअप नंबर है हमारा सत्तासी पंचानवे चौंतीस तेरह बासठ, ये व्हाट्सअप नंबर है। इस पर आप लोग अपने प्रश्नों को डाल सकते हैं जो भी आपको याद हो। एक ग्रुप भी हमने बनाया हुआ है जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो एक लिंक है, उसमें ढेर सारे छात्र जुड़े हुए हैं, तो आप लोग उनसे जुड़िए, डिस्कशन करिए। एनटीपीसी का पेपर 2-3 महीने चलने वाला है, तो आप लोग डिस्कशन करके अपने पेपर को बेहतर बना सकते हैं। आज आप किसी की मदद करेंगे तो कल आपकी भी कोई मदद करेगा। तो ठीक है, ढेर सारे प्रश्न आप लोग भेजेंगे तो जितना आपको उसमें लगे कि आपको क्वेश्चन कौन सा गलत हो रहा है, कौन सा सही हो रहा है, तो डिस्कशन हो जाएगा। तो ये नंबर है, आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा, सत्तासी पंचानवे चौंतीस तेरह बासठ, इस पर आप लोग भेज सकते हैं। तो आप लोग कॉल मत करिएगा, भेजने का प्रयास करिएगा। जो भी आपको लिखना है टेस्ट के रूप में लेकर के आप भेजिएगा। और एक ग्रुप का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर से आप लोग जुड़ जाइएगा। जो भी प्रश्न आपके एग्जाम में आ रहे हैं, जो भी आपको लगता है कि पूछे गए थे, वो सारे आप इसमें भेज सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो नीचे आपको लाल रंग के सब्सक्राइब बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काले कर दीजिएगा। हम आपको ढेर सारे इसी प्रकार के जो पेपर के प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं उनको अवश्य भेजने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।